Hello guys and welcome to my YouTube channel vevr. और शुरू करते हैं हमारी आफ्टर इफेक्ट की क्लास नंबर फोर, यानी कि चार नंबर। और आज की क्लास में हम थोड़ा एक स्टेप अहेड जाएंगे, नई नई चीज़ें सीखेंगे आफ्टर इफेक्ट में। So let's start and jump into our After Effects. यह है हमारा adobe after effects और हम सबसे पहले इसमें बनाएंगे कंपोजिशन। न्यू कंपोजिशन पर क्लिक करेंगे। एक हाई डेफिनेशन डायमेंशंस का हम एक कंपोजिशन रेडी कर लेते हैं। इसको कर देते हैं fit to screen, so that हमें पूरा हंड्रेड परसेंट व्यू हमारे स्क्रीन का दिखता रहे। इस समय आप को ये जो चेक बॉक्स दिखाई दे रहे हैं, चेक बॉक्स बेसिकली दिखा रहा है कि हमारी जो कंपोजिशन है वो ब्लैंक है। और नॉर्मली कंपोजिशन ना ब्लैंक ही होती है। कभी-कभी आपको लगता है कि वहाँ एक ब्लैक कलर आपको दिखाई देता है, वो इसलिए दिखाई देता है क्योंकि ब्लैक कलर सिर्फ वो ट्रांसपेरेंसी को फिल करने के लिए होता है, जबकि वो एक्चुअली होती है ट्रांसपेरेंट। सो ये जो आप यहाँ पर स्विच देख रहे हैं, टोगल ट्रांसपेरेंसी ग्रिड, आप इस पर क्लिक कर दीजिए और आपका जो कंपोजिशन है वो उसका फेक कलर आ गया। इस कलर का कोई लेना देना नहीं है, ये ट्रांसपेरेंट ही है बस, क्योंकि हमें काम करने में थोड़ा इजी रहे, टेक्स्ट हमें प्रॉपरली दिखाई दे, तो इसलिए यहाँ पे एक फेक कलर फिल हो जाता है। इस कलर को अगर आपको चेंज करना है तो आप कंपोजिशन सेटिंग में जा करके यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हैं, ब्लैक भी कर सकते हैं, रेड भी कर सकते हैं, whatever colour you want, जो भी कलर आपको चाहिए आप वो यहाँ से इसको दे सकते हैं। इस कलर का सिर्फ काम ये है कि आप कोई भी इस पे काम कर रहे हैं तो आपको वो टेक्स्ट, वो इमेजेस प्रॉपरली दिखाई दे, क्योंकि हम जब इसको ऑफ करके रखेंगे तो कई बार वाइट कलर का टेक्स्ट हम यहाँ लिखेंगे तो हमें वो दिखाई नहीं देगा ढंग से, इसीलिए हम इसको ऑन करके रखते हैं। सो लेट्स क्रिएट समथिंग, आज कुछ बनाते हैं नया। तो सबसे पहले एक लेते हैं लेयर, सॉलिड लेयर, एक flat surface, two D flat surface, और उस पर हम कलर दे देते हैं little bit this color. Let's start with this different color today. और इसके ऊपर ये एक लेयर हमारी यहाँ पर आ गई है। अब हम इसके ऊपर एक लिखते हैं text, layer new text. Okay, text में हम लिखते हैं वियर मास्क। ओके, क्योंकि कोविड फिर से फैल रहा है चाइना के अंदर, और प्रिकॉशंस को ध्यान में रखते हुए हम सबको क्राउडेड प्लेस पे जो है आ, मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। सो इस वीडियो के ज़रिए शायद थोड़ा बहुत अवेयर भी हो जाए हम लोग। और इस टेक्स्ट का कलर दे देते हैं यहाँ पर वाइट। सो अगर मैं ये सॉलिड को ऑफ कर देता हूँ तो हमें पीछे ब्लैक कलर दिखाई दे रहा है, जो कि हमारा कंपोजिशन का फेक कलर है। अब मैं यहाँ से इसकी ट्रांसपेरेंसी ऑन कर देता हूँ, हमारा टेक्स्ट जो है वो दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि वो वाइट कलर का है, और हमारा ट्रांसपेरेंसी ग्रिड जो है वो भी वाइट और ग्रे है। दैट इज़ वाई हम इसको ऑन करके रखते हैं ताकि हमारा जो है टेक्स्ट जो है हमें प्रॉपरली दिखाई दे और हमें काम करने में दिक्कत ना हो। तो हमने एक लिखा टेक्स्ट। अब हम जाते हैं टेक्स्ट की सेटिंग में और ट्रांसफॉर्म के अंदर जाकर हम इसका एंकर पॉइंट, जो कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ये इसका एंकर पॉइंट है, यानी कि ये इस ही एंकर पॉइंट के सराउंडिंग रोटेट भी करेगा, इसी सराउंडिंग ये स्केल भी होगा। तो हम इसको सेंटर में कर देते हैं, एंकर पॉइंट को हम थोड़ा शिफ्ट कर देते हैं, सेलेक्ट करते हैं एंकर पॉइंट को थोड़ा हम सेंटर में कर देते हैं टेक्स्ट के। तो अभी हम इसको रोटेट करेंगे तो वो सेंटर से रोटेट होगा। ओके, इसको प्लेस कर देते हैं यहाँ पर। और अब हम एक और लेयर बना लेते हैं, सॉलिड लेयर बना लेते हैं, इसका कलर हम कुछ डिफरेंट दे देते हैं। ओके, इसको हम स्केल कर देते हैं, स्केल करके हम इसको यहाँ पर रख लेते हैं। ओके, और हम अपना बैकग्राउंड जो हमने एक लेयर सॉलिड लेयर लिया था उसको भी ऑन कर लेते हैं। अब हम तीनों में कुछ कुछ इफेक्ट डालते हैं। फॉर एग्जांपल जो हमारा सियान कलर का ये सॉलिड है, इसको हम पोजीशनिंग का की फ्रेम देते हैं और इसको बोलते हैं कि आप अगले टेन सेकेंड में यहाँ से यहाँ आ जाना। टेक्स्ट के अंदर जाते हैं, टेक्स्ट के अंदर भी हम पोजीशन देते हैं होम पे जाके, यानी कि स्टार्ट पॉइंट पे जाके, और लास्ट में आकर के की फ्रेम उसको नीचे करके हल्का सा साइड में कर देते हैं कि आप यहाँ आ जाना। तो ये एक रैंडम एनिमेशन हमारी रेडी हो गई है। ओके, अब अगर आपको लग रहा है कि टेक्स्ट इसके नीचे से नहीं इसके ऊपर से जाना चाहिए, तो जो टेक्स्ट का लेयर है इसको होल्ड कीजिए और ड्रैग करके ऊपर छोड़ दीजिए सियान के, तो वो ऊपर आ जाएगा। वेरी सिंपल, बहुत ही सिंपल है। प्ले करेंगे, this is the animation. Okay, अभी हम एक और लेयर बनाते हैं और इस बार इस लेयर को हम बनाते हैं सॉलिड। एक और सॉलिड ले लेते हैं और इसमें ब्लू कलर लेते हैं। Okay, now this is very important thing जो कि मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, वो है Masking. मास्क कैसे करते हैं? मास्क का मतलब होता है कि आप हिंदी में मास्क का मतलब अगर समझो तो नकाब पहनना। बेसिकली ये उसी कॉन्सेप्ट से इंस्पायर्ड है। Masking करना यानी कि किसी चीज़ को छुपाना, हाइड करना। तो हम इसको छुपा देंगे थोड़ा सा लेयर को। कैसे छुपाएंगे उसके बहुत सारे तरीके हैं। आप ऊपर यहाँ पर टूल बॉक्स में देखेंगे एक रेक्टेंगल टूल है, उसके अंदर क्लिक करके होल्ड करके रखेंगे तो आपको बहुत सारे शेप्स दिखाई देंगे। ओके, और उसके अलावा एक है हमारा यहाँ पर पेन टूल। ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि हम Masking में यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले मैंने एक रेक्टेंगल शेप ले लिया है और मेरी जो लेयर है वो सेलेक्टेड है ब्लू वाली। ओके, आप देखिए मैं ब्लू वाली लेयर को सिलेक्ट करता हूँ और रेक्टेंगल बॉक्स को चूज़ करके क्लिक एंड ड्रैग करता हूँ।
तो अब मैं वापस सिलेक्शन टूल पे क्लिक कर देता हूँ। तो मेरा जो ये लेयर है इस पर मास्क लग गया है, वो लेयर पूरी है लेकिन हमें सिर्फ उतनी दिखाई दे रही है जितना हमने उसको चूज़ किया दिखाने के लिए, बाकी का एरिया छुप गया है यानी कि हाइड हो गया है। अभी अगर आपको इसको बढ़ाना है कि मैं चाहता हूँ कि थोड़ा और एरिया दिखाई दे मेरी लेयर का, तो आप अपनी लेयर का ये पैनल खोलिए ट्रांसफॉर्म वाला, वहाँ पर आपको मास्क दिखाई देगा। मास्क के अंदर जाइए, दोबारा से मास्क वन दिखाई देगा, मास्क वन पे जाइए और ये पाथ को सिलेक्ट कीजिए। पाथ को सिलेक्ट करने के बाद यू कैन सी, आप देख सकते हैं कि आपका जो माउस का कर्सर है वो वाइट कलर का शेप में कन्वर्ट हो गया। अब आप इसको होल्ड करके ड्रैग कीजिए, मैंने दो नोड सेलेक्ट कर लिए हैं, अब आप इसको मूव कर सकते हैं। तो आप जितना इसको ज़्यादा मूव करेंगे आपका लेयर का प्रॉपर्टी उतना ज़्यादा आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा, लेयर आपकी उतनी ज़्यादा विजिबल होनी शुरू हो जाएगी। छोटा करना है तो आप इसको छोटा भी कर सकते हैं, जैसे चाहें वैसे इसको रख सकते हैं, जो शेप में चाहें उस शेप में रख सकते हैं। एक बहुत अच्छी बात यह है कि आप इस मास्क के अंदर भी की फ्रेम दे सकते हैं। जहाँ भी आपको ये वॉच वाला साइन दिखाई देना, समझ लेना कि आप वहाँ पर की फ्रेम दे सकते हैं। तो मैं इस मास्क के पाथ पर की फ्रेम देना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जब ये टेन सेकेंड पर आए तब ये वाला शेप जो है वो कन्वर्ट होकर ऐसे हो जाए, दिस एंड दिस। ओके, अब you can play and check. वो मास्क के अंदर एनिमेशन है। अगर मैं आपको एक एक फ्रेम करके दिखाऊंगा लेयर सेलेक्ट करके, तो आप देखिए अपने ये की फ्रेम्स जो नोड्स हैं की फ्रेम्स के येलो कलर के, वो देखिए कैसे मूव हो रहे हैं। तो सिर्फ मास्क ओपन हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है, तो उसके अंदर भी हमने एनिमेशन दे दिया। Masking के अंदर एक ऑप्शन आता है फेदर। फेदर का मतलब होता है कि जो आपका जो मास्क लगा है, ये जो येलो लाइन आपको दिखाई दे रही है, ये मास्क है आपका, ये जो लगा है इसका जो एज है, ये जो एज पॉइंट है इसका, जो इसका सतह है चारों तरफ से, वो सॉफ्ट होगी या शार्प रहेगी। तो अभी जीरो है नहीं शार्प है, मैं इसको सॉफ्ट भी कर सकता हूँ। जितना आप इसको इंक्रीज करेंगे उतना ज़्यादा सॉफ्ट होता चला जाएगा। ये देखिए, अब आप इसके अंदर भी की फ्रेम डाल सकते हैं। स्टार्ट में आकर के ज़ीरो कर दीजिए, लास्ट में आकर के इसको फुल कर दीजिए, जितना उसको मैक्सिमम कर सकते हैं। नाउ सी, इसके अंदर भी की फ्रेम लग गया। ओके, सो हम इसको थोड़ा सा शार्प ही रखते हैं ताकि हमें प्रॉपरली विजिबल हो कि वो क्या रहा है। Now play, space bar, I can see, आप देख सकते हैं कि वो किस तरीके से शेप चेंज भी हो रही है और वो एज जो है वो सॉफ्ट होती जा रही है और वो एक हल्का सा सिलेंड्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट होता जा रहा है। ऐसा, ऐसा इल्यूजन हो रहा है, जबकि ऐसा है नहीं। This is an illusion create हो रहा है।
ओके, अब उसके बाद Masking के अंदर आता है हमारा मास्क ओपेसिटी। इसको आप जितना डिक्रीज और इंक्रीज कर देंगे आपका मास्क जो है उतना गायब हो जाएगा डिक्रीज करने के बाद, और इंक्रीज करेंगे तो आपका मास्क दिखना शुरू हो जाएगा। ये बेसिकली प्रॉपर्टी है, ट्रांसपेरेंसी वाली ही प्रॉपर्टी है, लेकिन इसके अंदर सिर्फ वही ऑब्जेक्ट आपका जो Masking के अंदर होगा वो इनविजिबल और विजिबल होगा, वो हाइड या ओपेक होगा। तो इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि अगर मैं अपने इस लेयर पे एक और मास्क लगाता हूँ, जी हाँ, आप इसके ऊपर कितने भी मास्क लगा सकते हैं सिंगल लेयर के ऊपर, ब्लू वन के ऊपर। मैं इसके ऊपर एक और रेक्टेंगल मास्क ले लेता हूँ, तो देखिए दो मास्क हो गए, और वहाँ उस सेकंड मास्क के अंदर भी मुझे वो मेरा लेयर दिखाई दे रहा है। ओके, सो अब मैं अगर यहाँ पर देखूँ तो मेरा मास्क टू आ गया है, तो मैं सिर्फ मास्क वन का ओपेसिटी डाउन करूँगा तो मास्क वन हाइड हो जाएगा, mask two as it is है। इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपने किसी एक ही इमेज या एक ही लेयर के ऊपर Masking की हुई है बहुत सारी, तो आपको उसमें से कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट को हाइड करना है तो आप उसका मास्क ओपेसिटी कम कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में आइए, ओपेसिटी इतना, यहाँ पर आकर इसको कर दीजिए ज़ीरो। नाउ प्ले. क्योंकि हमारे सिर्फ मास्क वन के ऊपर एनिमेशन है तो वो एनिमेट हो रहा है और वो ट्रांसपेरेंट होता जा रहा है क्योंकि हमने उसमें की फ्रेम दिया है। मास्क टू जो है इसको भी हम शेप को चेंज कर देते हैं, आगे आते हैं, उसको शेप थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं और ये की फ्रेम हम लास्ट में रख देते हैं ताकि सब एक साथ एक जैसी एनिमेशन हो। नाउ प्ले, नाउ सी, इस बार हम मास्क टू में पहले जीरो कर देते हैं और लास्ट में जाकर के इसको हंड्रेड कर देते हैं, सिंपल। अब आप देख सकते हैं कि एक मास्क आपका हंड्रेड से ज़ीरो हो रहा है, गायब हो रहा है, और एक मास्क आपका ज़ीरो से हंड्रेड हो रहा है, यानी कि वो विजिबल हो रहा है। ओके, उसके बाद अब मैं एक और लेयर बनाता हूँ। ये काम करते हैं, हम एक इमेज इंपोर्ट कर लेते हैं कोई इस बार। ओके, कोई भी एक इमेज हम ले लेते हैं इसमें, गूगल से जाके कोई एक इमेज अच्छी सी डाउनलोड कर लेते हैं। योर फेवरेट आयरन मैन, उसका एक इमेज ले लेते हैं। Okay, let's download this, save image as, desktop पे।
कुछ अच्छा इमेज सर्च करते हैं। Okay, let's save this, save images and Iron Man. Okay, so मैंने डेस्कटॉप पे इसको डाउनलोड कर लिया, इंपोर्ट आयरन मैन, और हम इसको अपने लेयर पे लेकर के आ गए। अब ये आयरन मैन आ गया है हमारा यहाँ पर। अब मैं आपको बताता हूँ कि पेन टूल से Masking कैसे करते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने आयरन मैन की लेयर को सेलेक्ट किया है और बाकी लेयर अभी मैं हाइड कर देता हूँ। हम सिर्फ काम करेंगे आयरन मैन के लेयर के ऊपर, और मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से जूम इन कर लेता हूँ, हंड्रेड कर लेता हूँ। स्पेस बार दबा के मैं इसको सेंटर में ले आता हूँ इस तरीके से अपने मॉनिटर को, ताकि मैं अच्छे से देख सकूँ कि मैं काम क्या कर रहा हूँ। अब मैं पेन टूल को क्लिक करता हूँ और इस पे randomly click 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 और वो जॉइंट हो गया। फर्स्ट नोट पे जाके वापस क्लिक करोगे तो वो जॉइंट हो जाएगा। ओके, वो जॉइन हो जाएगा वहाँ पे। तो ये सिर्फ उतना पार्ट दिखाई दे रहा है जितना मैंने Masking किया है, बाकी सब पार्ट जो है आपका हाइड हो गया है। ओके, अब मैं इस लेयर को डुप्लीकेट करता हूँ। तो सबसे आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ, आप अपनी लेयर को सेलेक्ट कीजिए जो कि आपको डुप्लीकेट करनी है, एडिट में जाना और क्लिक करना डुप्लीकेट पे, तो वो उसका एक कॉपी बना देगा। सी, अभी दो लेयर्स आ गई हमारी। ऊपर वाली लेयर जो है उसमें हमने एक मास्क लगाया हुआ है, नीचे वाली लेयर पे आते हैं, इसका मास्क हम रिमूव कर देते हैं। मास्क वन जो हमारा है नीचे वाली लेयर से हम डिलीट कर देते हैं। तो सेलेक्ट कीजिए मास्क को और डिलीट। मैं अगर नीचे वाली लेयर बंद करूंगा तो आपको दिख रहा है कि ऊपर वाली लेयर भी विजिबल है, उसमें अंदर मास्क लगा हुआ है। अब मैं सिर्फ ऊपर वाली लेयर को सेलेक्ट करूंगा, उसमें हल्का सा फेदर दूंगा लाइक फाइव परसेंट। सेलेक्ट करने के बाद मैं इफेक्ट के अंदर जाऊंगा। इफेक्ट के अंदर जाने के बाद मैं कलर करेक्शन में जाकर के कोई भी एक रैंडम फिल्टर चूज कर लेता हूँ, कलर बैलेंस, और यहाँ पर इसको मैं मूव करूँगा। तो आप देखो कि उतने ही पार्ट पे इफेक्ट हो रहा है, क्योंकि हमारा जो लेयर टॉप वाला लेयर है जिसमें हमने सिर्फ मास्क को सेलेक्ट किया हुआ है, उस मास्क वाले लेयर पे इफेक्ट पड़ रहा है। तो इससे आप छोटा सा एनिमेशन भी क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर आइए और कलर बैलेंस का जो फिल्टर है उसके अंदर सामने भी आपको ये वॉच वाले साइन दिखाई दे रहे हैं, तो लाइट पे क्लिक कीजिए। तो ये जो पैनल है अपना ट्रांसफॉर्म का, वहाँ पर इफेक्ट वाला ऑप्शन भी ऑन हो गया है। यहाँ पर भी ये सेम वाला प्लगइन जो हमने यूज़ किया दिखाई दे रहा है। तो हम हल्का सा आगे जाते हैं, इसकी लाइट को इंक्रीज़ कर लेते हैं, थोड़ा और आगे जाते हैं, डिक्रीज़ कर लेते हैं, थोड़ा और आगे जाते हैं, इंक्रीज़ कर लेते हैं, थोड़ा आगे जाते हैं, डिक्रीज़ कर लेते हैं। जस्ट रिपीट दिस. और आपको रिपीट करने से बचना है तो आप ये कॉपी कीजिए एक साथ और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, सेलेक्ट करके थोड़ा और आगे जाइए, पेस्ट कर दीजिए। आप ये सारे एक साथ फिर से कॉपी कर लीजिए, सेलेक्ट कॉपी, यहाँ करके फिर से पेस्ट कर दीजिए, फिर से पेस्ट, फिर से पेस्ट, फिर से पेस्ट। नाउ प्ले, और हमारी एनिमेशन रेडी हो गई है। अब अगर हम अपनी इस आयरन मैन की जो इमेज है, जो कि लेयर नीचे वाला लेयर है, उसमें अगर कुछ भी मूवमेंट देंगे, फॉर एग्जांपल अगर हम इसका पोजीशन चेंज करेंगे तो सी ऊपर वाला लेयर जो है वो अपनी जगह फिक्स है, बट मैं चाहता हूँ कि दोनों लेयर एक साथ मूव हो। तो इसको करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि हम ऊपर वाली लेयर को पेरेंट लिंक करते हैं दूसरे वाली लेयर से। हम बोल देते हैं कि भाई जहाँ भी तुम जाओगे आपको इस सेकंड लेयर को फॉलो करना है। तो जब हम सेकंड लेयर में पोजीशन चेंज करेंगे तो वो उसके साथ ही रहेगा। एक तरीका तो ये है। तो हम इसमें हम दे सकते हैं कुछ मूवमेंट, जो फर्स्ट लेयर है उसको फॉलो करेगी। सी वो उसमें एनिमेट भी हो रहा है, वो उसको फॉलो भी कर रही है। ओके, अदरवाइज दूसरा तरीका ये है कि अगर हम इसको बोल दें कि आपको किसी को फॉलो नहीं करना है, तो हम दोनों लेयर को सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से, क्लिक और कंट्रोल के साथ दूसरी लेयर को सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल प्रेस करके क्लिक करेंगे तो दूसरी लेयर भी सेलेक्ट हो जाएगी, और राइट क्लिक करके कर देंगे प्री कंपोज। प्री कंपोज का मतलब है कि वो एक ग्रुप बन जाएगा लेयर्स का और उस ग्रुप के अंदर वो दोनों लेयर चली जाएंगी। यहाँ पर ये आपका चेक बॉक्स ऑन रखेंगे, मूव ऑल एट्रीब्यूट्स, यानी कि हमने जो भी फिल्टर जो भी एनिमेशन लगाई है सब उसके अंदर रहनी चाहिए, प्री कंपोज के अंदर चली जाए सब। तो हमने ओके कर दिया। तो सी ये एक नया लेयर बन गया। अब इस लेयर को नॉर्मली आप पोजीशन चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपकी बहुत सारी लेयर्स बन गई हैं, आप पेरेंटिंग कर रहे हैं, लिंक जोड़ रहे हैं, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप सबको प्री कंपोज कर दीजिए। तो नाउ सी अभी आपका एनिमेशन और आपका जो इफेक्ट आपने की फ्रेम के साथ दिया वो एक साथ काम कर रहा है। ठीक है। सो गाइज ये था प्री कंपोज का यूज़ और ये था यूज़ हमारे Masking का, जो कि मैंने आज थोड़ा बेसिक लेवल में बताया। मैं अगली क्लासेस में Masking को थोड़ा डिटेल में बताऊंगा, सो दैट आपको धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ समझ में जाएंगी। ये छोटा सा एक हल्का सा हमने इफेक्ट बनाया है, इस इफेक्ट को आप भी ट्राई कीजिएगा, इसके तरीके से कुछ और भी ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ना अपना ट्राई करने के बाद उस वीडियो को अपलोड करना अपने चैनल पे और मेरे को टैग करना, मुझे वहाँ पे कमेंट सेक्शन में दिखाना। आई वांट टू सी कि जो भी मुझसे सीख रहे हैं वो किस तरह का और क्या काम कर रहे हैं। Please do that, I will be more happier. So guys, ये था आज का सेशन और मैं जल्दी ही मिलूंगा आपको नए सेशन में, नई क्लास में। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और प्लीज़ जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिए। मेरे व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, मुझे I am not here to earn money, I am here to spread my knowledge. मैं सिर्फ अपनी नॉलेज नॉलेज शेयर करना चाहता हूँ। मैं I am not doing this for making money, मैं सिर्फ अपनी नॉलेज शेयर करना चाहता हूँ, जितना मुझे आता है लोगों को आए, ताकि लोग धीरे धीरे इन चीज़ों को सीखें और अपना प्रोफेशनल करियर में इससे हेल्प ले सकें, फाइनेंशियली स्टेबल हो सके। तो guys thank you so much, I hope you enjoyed my class, आपको कुछ समझ में आया होगा। अगर कुछ भी कंफ्यूजन रहे कभी भी तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.